अगर आप कष्टों से लड़ना नहीं सीखेंगे तो आप ऐसी महामहिम स्थिति को कैसे प्राप्त कर पाएंगे? आपको बहादुर बनना है, प्रभु के सामने दैन्य रहना है, साधन का अहंकार नहीं करना, पर किसी भी दुख के सामने सर नहीं झुकाना है। ध्यान दीजिएगा,
सभी को राधे राधे। महाराज श्री की एक और video में आप सभी का स्वागत है। महाराज श्री ने बताया, रोज रात को सोने से पहले ये करके देखो, जिंदगी ना बदल जाए तो कहना। अगर आपने कर लिया तो आपकी जिंदगी बदल जाएगी। तो महाराज श्री ने क्या बताया, जानने के लिए पूरा video जरूर देखें, video को लाइक करें, शेयर करें और पूज्य महाराज श्री की ऐसी और वीडियोज के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए मिलकर सुनते हैं आज का ये दिव्य ज्ञान महाराज श्री के श्रीमुख से।
हम दुखों में आंसू नहीं बहा सकते, हम दुखों में घुटने टेक नहीं सकते। किसी भी परिस्थिति के हम गुलाम नहीं हैं, हम प्रभु के दास हैं। कच्चा साधक क्या होता है? प्रभु के लिए एक भी आंसू नहीं आते, अपने थोड़े दुख में फूट फूट कर रोता है। थोड़ी सी व्यवस्था भंग हुई, आंसुओं की धार लग गई। थोड़ी सी प्रतिकूलता हुई, छूट गया नियम, छूट गई उपासना। ए, ऐसे कच्चे घड़ों में प्रेमामृत रस नहीं रखा जाता है। रस रखने वाला बहुत प्रवीण है, वो पहले देख लेता है बजा के कि घड़ा कहीं फूटा तो नहीं है, कच्चा तो नहीं है, क्योंकि अत्यंत दुर्लभ ये प्रेम रस आचार्य और गुरु उसी के हृदय में रखते हैं जो समस्त द्वंद्वों की सहने की सामर्थ्य रखता है। 24 घंटे में जब आप शयन के लिए जाएं तो आप उस समय अपनी पूरी जागृत अवस्था की एक एक वृत्ति का चिंतन करें। आज जब से जगे थे और अब शयन करने जा रहे हैं, कौन कौन सी ऐसी वृत्ति आई जो प्रभु से विमुख करने वाली थी, कौन कौन सी ऐसी बात हुई जो प्रभु से विमुख करने वाली थी, कौन कौन सी ऐसी क्रिया हुई जो प्रभु से विमुख, और उसको अपने दिमाग में रखो। कल से नहीं होने पाएगा, ये बात नहीं होगी, ये त्रुटि नहीं होगी, ये क्रिया नहीं होगी। और प्रभु से प्रार्थना करो, नाथ हमें बल प्रदान करो कि जो आज हमारी उपासना में त्रुटि हुई वो कल नहीं होनी चाहिए। अगर पुनः होती है तो फिर हम पश्चाताप करेंगे, फिर हम दृढ़ नियम लेंगे और एक दिन हम इन त्रुटियों पर विजय प्राप्त कर लेंगे।
दीन बंधु करुणा वरुणालय प्रभु आपके सहयोग में हैं। जो साधक आत्मनिरीक्षण नहीं करता है वो परमार्थ में आगे नहीं बढ़ पाता। आत्मनिरीक्षण, अपने को देखना, अपनी जांच करना, आप स्वयं अपने न्यायाधीश बनिए और अपनी साधना को जांचिए, अपनी उपासना को जांचिए। हमारा कितना भाव गुरु अनुशासन में है और कितना मनमानी है, उसका विभाग कीजिए। मनमानी में कितना हमारा अशुभ है, कितना शुभ है, उसका विभाग कीजिए। उस अशुभ में हम कितना किसमें तल्लीन हैं और फिर उस पर शासन कीजिए। अपने आप को देखते रहना ये उपासना का विशेष अंग है। हमसे क्या त्रुटि हो रही है, हम कहीं प्रमाद में तो नहीं है। यह विषयी पुरुष का लक्षण है। कौन क्या कर रहा है, कहां जा रहा है, ये उपासक का कार्य नहीं है। जो दूसरों को देखते रहते हैं वो उपासक नहीं है, वो विषयी पुरुष हैं। या जो महापुरुष जगत को नामामृत, उपदेशामृत से परम कल्याण की तरफ ले जा रहे हैं, वो देख सकते हैं। अपने को चाहिए कि अपने को देखना है कि हम कहां कहां फंस रहे हैं, कहां कहां आज्ञा उल्लंघन कर रहे हैं, कौन सी बात मन की मान रहे हैं, कौन सी बात गुरु की मान रहे हैं, शास्त्र की मान रहे हैं। साधक को तो अपने निरीक्षण से ही फुर्सत नहीं मिलती, वो दूसरे के विषय में क्या देखेगा, क्या बोलेगा। और जो दूसरे के विषय में देखता है, बोलता है, वो गिर जाता है, परमार्थ के लायक नहीं रहता। ध्यान देना है, जो दूसरे के विषय को देखता रहता और बोलता रहता है वो गिर जाता है, अर्थात वो परमार्थ का साधक नहीं होता। आपको देखना है, आप कहीं रुक तो नहीं गए, आपकी कहीं विपरीत दिशा तो नहीं हो गई है। ऐसा तो नहीं है कि आप बाहर से वेशधारी हो, बाहर से आप परम पवित्र देश में रह रहे हो और अंतर से विषय चिंतन कर रहे हो, अंतर से विषयी वस्तु व्यक्ति स्थान का संग कर रहे हो, तो मान लीजिए आप भ्रष्ट हो रहे हैं, आपका मार्ग ठीक नहीं है, आप उपासक नहीं हैं। फिर सुनिए, उपासक को देखना है कि बाहर से पुण्यात्मा का परम पवित्र वेश धारण किए हैं, बाहर से परम पवित्र पुण्य देश में रह रहे हैं और अंतर से विषयों का चिंतन हो रहा है, विषय वस्तु व्यक्ति स्थान का संग कर रहे हैं, तो आप भ्रष्ट हैं। भ्रष्ट हो जाएंगे नहीं, आप भ्रष्ट हैं। अर्थात भ्रष्ट माने गिरे हुए, आप अपने मार्ग से गिर चुके हैं, आप उपासक नहीं हैं। उपासक को यह बात देखनी है, हमारा मन विषयों की ओर जा रहा है कि हमारा मन प्रभु की ओर जा रहा है। हमारा लक्ष्य क्या है? प्रिया प्रीतम। तो हमारा मन किधर जाएगा? प्रिया प्रीतम की तरफ जाना चाहिए। विषयों की तरफ क्यों जा रहा है? विषय भोगों की तरफ क्यों जा रहा है? क्या है लक्ष्य? नहीं दृढ़ है, आपको पता नहीं आपको कहां जाना है, आप किधर जा रहे हैं। आप परीक्षा कीजिए अपने हृदय की, निरीक्षण कीजिए। साधक इसी परीक्षा में पास होकर उपासना की ऊंचाई पर चढ़ता है। जिसका मन विषयों से हट हट कर बार बार आराध्य देव की ओर जा रहा है, पर बीच बीच में विक्षेप विषय डाल रहे, उसे चिंता नहीं करनी, वो उन्नति की ओर जा रहा है। जो बाहर से सब कुछ भागवतिक है लेकिन अंदर से केवल विषय चिंतन और उसको पश्चाताप भी नहीं है, वो चाहे जितने जन्म ऐसे बना रहे कोई लाभ लेने वाला नहीं। वर्ष नहीं कह रहे, जन्म, चाहे जितने जन्म, लाभ नहीं मिलने वाला। नियत बुरी है उसकी, नियत बुरी है। और जो बार बार अपने मन को प्रभु में लगाता है, विवश होकर विषय चिंतन बन जाता है, तो उसको जलन होती है। ये ठीक रास्ते पर है, इसकी नियत अच्छी है, उद्देश्य अच्छा है, वो जा रहा है अपने प्रीतम की ओर, वो मुड़ गया है अपने प्रीतम की ओर। सबसे पहली साधक को यह वृत्ति देखनी है कि तुम्हारी गति मुड़ी है कि नहीं प्रभु की तरफ। बहुत बहुत अमृतमयी बात, आपकी गति प्रभु की तरफ मुड़ी है कि नहीं। बाहरी परिवर्तन परिवर्तन नहीं है। बाहर से छोड़ करके पवित्र भूमि पे आकर वास कर रहे, बाहरी वेश छोड़ करके पवित्र वेश धारण किए हुए हैं, पर हमारी आंतरिक वृत्ति कहां जा रही, आंतरिक वृत्ति कहां जुड़ी हुई है, आप किस मोड़ से जा रहे हैं, ये आपको पता होना चाहिए। विषयाभिमुख जीवन को मोड़कर प्रभु के सम्मुख करना, यही तो उपासना है।
यदि हम बाहरी भेष पवित्र है, पवित्र देश में रहते हैं, चिंतन विषयों का करते हैं, बाहरी त्याग दिखाकर मान प्रतिष्ठा चाहते हैं, तो हमारा जीवन विमुखता की तरफ जा रहा है, भगवत विमुखता की तरफ, दुर्गति की तरफ जा रहा है। ध्यान दीजिए, हम ठीक रास्ते पे नहीं हैं। यदि जीवन के जीवन ऐसे व्यतीत कर दो, कुछ नहीं हाथ लगेगा। और यदि आपने अंदर से अपना रास्ता चयन किया है, परमार्थ लक्ष्य निश्चित किया है श्यामा श्याम, और बार बार प्रयासरत है उनके नाम रूप लीला गुण का चिंतन गायन, तो आपकी चाल में देर हो सकती है, पर मार्ग में इसलिए प्राप्ति में देर नहीं होगी। यह है महामहिम बात।
उम्मीद करता हूं कि आज का ये video आपको जरूर पसंद आया होगा। कमेंट करके अवश्य बताएं, अपनी राय भी जरूर दें और video को लाइक करें, शेयर करें। पूज्य महाराज श्री की ऐसी और वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो आज के लिए इतना ही, जल्द मिलते हैं महाराज श्री की एक और video के साथ। राधे राधे।